हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको वोई सोफ मडर रहे ये 2007 की कोरियन मिस्ट्री मूवी एक्स्प्लेंग करने वालो इस मूवी में एक बड़े से न्यूस एंकरर का बेटा केड़नेप हो जाता है और इसके बाद इस केड़नेपर को ढूणने के लिए cat and mouse स्टार्ट हो जाती है ये मूवी एक real life स्टोरी है और इसके fact आपको मूवी के end में पता चलेंगे तो चलिए शुरू करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमारा main character हान में दिखता है ये एक news anchor होता है एक बड़े से channel के लिए काम करता है और nationwide सब लोग से जानते है आज रात की news में ये ये भी news cover करता है कि देश में बहुत सारी kidnapping हो रही है इसे कहता है कि तुम्ही जितना चाहिए उतना तुम खाओ इसका बच्चा बहुत ही fat होता है पर mother इसको हमेशा डाटती रहती है पर हान उसे कहता है कि तुम्हीं जो भी चाहिए वो तुम खा सकते हो मैं तुम्हारे लिए सब कुछ ला कर दे सकता हूँ मदर का नाम जी सुन होता है जब सुबह होती है तो जी सुन अपने बेटे को कुछ भी अनेल्दी खाने नहीं देती है उसे डॉक्टर के बास shake up करने के लिए लेकर जाती है उसे दोड़ाती है इसके body में कितने fat है और इसे कितने कम करने चाहिए यह सब का हिसा वो लगाती है अब हमें दीखता है कि इनका बेटा जब स्कुल से वापस आता है तो उसका एक secret place होता है यहाँ जाकर वो खेलता है उसे भी अपने father की तरह news में anchoring करने होती है जब वे building में आता है तो बलीव से उपर आ रहा होता है यह ऐसा pretend कर रहा होता है कि CD चड़ कर आया है पर जी से नीचे जा का स्टेर से आने के लिए इन लिए कर रहा है कि लोग उनारे बारे में क्या कहते है हम दोनों मिलकर इसमें यह फर्स लेंगे जी सुन उसे नीचे जाकर और भी exercise करने के लिए एटि अरों मैं हमें दिखता है इनका बेटा यहां से गाइब हो चुका है जिस उन बहुत ही वेट करती है पर फिर भी यह आता ही नहीं वो वरीर हो जाती है थोड़ी देर बाद जब हान घर पर आता है तो उससे भी एती है आन कहता है कि जरा वेट कर लो यह यही कही होगा अब बहुत ही देर हो जाती है हान भी वरी करने लग जाता है जहां कहीं भी इनका बेटा जा सकता है सब जगा पर ये कॉल लगाते है पर ये कहीं भी नहीं होता जिस उन पुलिस को कॉल लगाना चाहती है पर हान उसे रोक लेता है थोड़े दिर में इन्हें कॉल आ जाता है ये kid neighbor का कॉल होता है हान जब phone उठाता है तो kid neighbor कहता है तुम तो मुझे बहुत ही काम लग रहे हो मुझे लगा था कि तुम वरीड होगे ये kid neighbor फिर उसे instruction देता है वो कहता है तुम्हारा बेटा मेरे पास है कल तक तुमारे पास 100 के डॉलस आ जाने चाहिए गाड़े में और एक phone तुम लगवालो मैं call करूंगा तो तीन ring होने से पहले ही तुम्हें एक call उठाना है अगर इन्होंने कुछ गड़वड की तुम इनका बेटा मर जाएगा kid neighbor कल इन्हें फिर से call करेगा यह केकर call रख देता है next दिन हमें दिखता है कि हान अपने work पर जा रहा होता है जिसन कहती है कि इस situation में तुम काम पर कैसे जा सकते हो हान कहता है कि मेरे उपर responsibility है मैं ऐसी work skip नहीं कर सकता मैं जाऊंगा और किसी और को भी इन्चार्ज करकर आऊंगा बैंक में जाकर वो आज लोन भी निकालने वाला होता है अन फिर लोन वेगरा निकालता है किन्ड़ पर हान को इन्फर्म करता है गाड़ी लेकर उसे एरपोर्ट तक जाना है वहाँ जाने के बाद सब कार के डोर्स वेगरा उपन कर देने है और वहाँ से निकल जाना है हान अपने बेटे के बारे में पोछता है किन्ड़ पर कहता है एक बार मुझे पैसे मिल गए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा मदर को जब किन्ड़ पर को कॉलाता है तो मदर उसे कहती है प्लीज उसे खाना देतो वह बहुत ही बड़ा लगता है और वह बहुत ही वीक है किन्ड़ पर कहता है इसे चाइनिस वोड चाहिए जिस उन कहती है कि उसके लिए अच्छा नहीं है या अपने बेटे से बात करना जाती है पर किन्ड़ पर कहता है कि वो अब सोय हुआ है हान को किर्णापर ने बोला था कि अब उसे बैक छोड़ कर वहाँ से निकल जाना है घर पर उसे जाना था पर हान वहाँ से नहीं जाता थोड़ी दिर में हान की गाड़ी में फोन बजने लग जाता है वो भागते भागते उसके पास जाता है किर्णाबर कहता है तुम्हें कहा था तुम्हें घर जाना है हन बोलता है कि इसे किसे गाड़ी में उपन छोड़ कर जा सकता हो अगर किसी भी random person ने ये पैसे ले लिये तो ये problem हो जाएगा किर्णाबर कहता है कि तुम्हें वरी करनी की जुरूरत नहीं थी जीसुन से जब किर्णाबर की बात हो रही थी तो जीसुन ने फोन ज़रा लेट उठाया था किर्णाबर उसे फिर से warning देता है तीन रिंग होने से पहले ही call उठ जाना चाहिए किर्णाबर अब हान से कहता है कि अलग place पर अब तुम्हें जाना है वो उसे एक location देता है वो उसके पास एक tea house है वहाँ जाकर वो बेठ है इसे उसके instructions होते है अब जीसुन को किर्णाबर कॉल करता है वो कहता है कि जो tea house था वो बन हो चुका है उसे chicken place पर जाने के लिए कहो हान जब chicken place पर पहुचता है तो सब कुछ लोगों को देख रहा होता है उसे लगता है यहाँ उसे किर्णाबर मिल सकता है suspicious आदमी उसे दिखता है तो उसकी color पकड़ लेता है यह उसे सवाल पुचता है कि वो कौन है क्या कर रहा है यह आदमी कहता है कि मैं police हूँ तुम्हारे wife ने यह सब situation police को inform की थी किर्णाबर जिसुन को call करता है और कहता है कि अब तुमारे बच्चे को मैं कुछ भी खाने के लिए नहीं दूगा जिसुन रोने रख जाती कहती है कि police उसे कुछ दे दो पर एक किर्णाबर मानने वाला नहीं होता हाँ जिसुन बच्जिड गया होता है वो जिसुन को call लगा कर कहता है कि उसे police को inform नहीं करना चाहिए था हाँ जब उस Chinese प्लेस पर पहुचता है तो अब वहाँ किर्णाबर वगरा कोई भी नहीं होता अब next scene में हमें दीखता है कि police investigation स्टार्ट हो चुकी है जो सब area में suspect है इन सबको police ने उठवा लिया है इनके voice sample अब वो लेने वाले है police की meeting चल रही होती है इसमें कहा जाता है कि 2 minute के नीचे ही ये सब call करता है यानि कि ये call कोई भी trace ना कर पाए ये बहुत intelligent और cunning है ये हान का बेटा है तो इन पर pressure भी आप बढ़ने वाला है हान के घर पर हमें बहुत सारे police वेगरा दिखते है हान को समझा रहे होते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा हम जल से जल उससे ढूंड लेंगे अब phone वेगरा वो सब कुछ टैप करने वाले होते है police हान से पूछ रहे होते हैं कि क्या उसे किसी पर शक है हान कहता है कि मैंने सालों में बहुत सारे enemies बनाए है मैं अगर नाम लूँगा तो यह impossible बन जाएगा हान कहता है कि एक honest citizen की तरह मैंने live जी है मैं news anchor हूँ तो इसमें मैंने बहुत सारे लोग को hurt कर ही दिया है हान parking में होता है और किर्णा पर उसके phone पर call करेगा इसका wait कर रहा होता है जब call आता है तो किर्णा पर कहता है मैं तुम्हें बताया था कि पुलिस को तुम्हें call नहीं करना है हान चीट कर पूछता है कि तुम हो कौन किर्णा पर कहता है कि फिर से इस तरह की mistake मत करना वो इसे फिर से call करेगा यह कहकर call रग देता है यह कहता है कि वो इन सब पर नजर रख राह है चाण की गाडी के पास ही एक पुलिस ओफिसर हमेशा होता है हान जब सोय हुआ होता है और पुलिस ओफिसर का भी कुछ धियान न toss तो एक Chinese पार्सल वाला इसके गाडी उपर कुछ लगा कर जाता है इस पर किर्णापर की नोड होती है इस पर लिखा होता है तुम तो बहुत ही optimistic हो ये सारी situation चल रही है और तुम सो रहे हो हान उटता है और इस नोड पर वो बिलिव नहीं कर पाता है वो भागने लग जाता है और किसी को ढूणता है पर कोई भी हिसे नहीं मिलता पुलिस investigation करते है और इनहीं उस Chinese पारसल वाले के बारें पता चल जाता है कि इस Chinese वाले को पकड लेते है पर इसे पता नहीं होता सिर्फ ये note गाड़ी पर लगा कर आनी है इसके लिए पैसे दिये गए थे हान से जब पुछा गया था कि क्या उसने किसी को hurt किया है तो अब उसे याद आता है कि एक ही आदमी था जिसको उसने सबसे ज़ादा बरबाद किया था उसके जैनल में एक आदमी काम करता था पर उसने ब्राइब ली थी और गलत news उसने दे दी थी हान अगर जाता तो इस मैटर को दबा सकता था यह आदमी उसे गिड़िडा रहा था हान ने अगर यह रिपोर्ट कर दिया तो इस आदमी की नोकरी तो जाएगी पर यह जेल में भी जा सकता है हान माना नहीं था इस आदमी को इसके बाद 2-3 साल तक जेल हो चुकी थी पर उसकी मदर को उसे call आता है इसकी मदर उसके बेटे के बारे में पूछती है वो कैसे कर रहा है, स्कूल में कैसा है इसे बात करना चाहती है पर जीसुन अपनी मदर को call रखने के लिए कहती है किर्णावर का कभी भी call आ सकता है इसके बाद हान को किर्णावर का कॉल आता है किर्णावर कहता है क्या तुम्हारी वाइफ अपने बच्चे से प्यार नहीं करती मैंने उसे कॉल लगाया था पर वो एंगे जा रहा था हान कहता है कि प्लीज उसे माफ कर दो अब किर्णा पर इन दोनों को एक सिनेमा हॉल के पास बुलाता है जिसन घर पर अब बहुती डिप्रेस्ट हो चुकी होती है उसे कुछ भी करने का मन नहीं हो रहा होता ये बात लेती है और फोन के पास भी नहीं बैठती हान उसके पास जाते है और चिट गया होता है जिसन जब रोने लग जाती है तो इसे वो सहारा देता है सब कुछ ठीक हो जाएगा और उनका बेटा उन्हें मिल जाएगा ये सब वो उससे कहता है जो पुलिस ओफिसर है एक कार की ट्रंग में ही है अब ये दोनों सिने में हॉल किया जा रहे होते है हान जब ट्राफिक में अड़कता है तो डाइरेक्ली वो फूट पाथ पर गाड़ी ले लेता है वहाँ से चलता जाता है किन्यापर इसे कॉल पर कहता है कि आज तुम्हें लॉंग ड्राइव लेनी है किन्यापर इन्हें अलग-अलग लोकेशन देता रहता है किन्यापर से पूछने पर किन्यापर कहता है कि मैं सिर्फ इंशोर कर रहा हूँ कि तुम्हारा कोई पीछा वेगरा नहीं कर रहा क्या कहता है कि जब मुझे सब कुछ ठीक लएगा तो actual location में तुम्हें बता दूँगा इसके बाद एक mountain की location नहीं देता है जो police officer trunk में होता है यह सब कुछ सुन पाता है police के वह यह सब inform हो जाता है और किंड़र इन से कहता है कि अब तुम rope way में चले जाओ पाड के उपर तुम्हें तुम्हारा बेटा मिलेगा जब उपर जाते है गाड़ी का दर्वाज़ ओपन होता है तो वहाँ एक आदमी आता है और गाड़ी लेकर चला जाता है इस गाड़ी के डिक्की में ही detective है जब उपर पहुँचते है तो वहाँ इन्हें अपना बेटा नहीं मिलता अब रात हो चुकी है पर अभी इन्हें कुछ भी पता नहीं चला है जो पुलिस ओफेसर गाड़ी के डिक्की में ही था उससे भी अब contact नहीं हो रहा अगले दिन पुलिस ओफेसरे बंदा हुआ होता है और एक remote जगा पर इसे रखा गया होता है यह जब उठता है तो पुलिस को क्वाल लगाता है इससे पूछा जाता है कि क्या हुआ था किन्या पर कहा है तो यह कहता है कि उसे कुछी पता नहीं है गाड़े की डिक्की जब खुली तो इसे बेहोस कर दिया गया था और इसकी आग खुली तो डारेकली सुमसान जगा परिया था हान ने उसके चानल में कि जिस आत्मी को जेल में डलवाया था उस आत्मी का वो पता कर लेते है उसे क्वेशन के लिए बुलाया जाता है इसे बूछा जाता है कि जिस दिन किड्नैपिंग हुई थी तब वो कहा था यह अलग सिटी में था और इसका प्रूव भी इसने दिया हुआ है फॉरेंसीक टीम के जो मेंबर्स होते हैं डिसकस कर रहे होते हैं देबे कहते हैं कभी भी वो हैस 100% match नहीं होता वो हैस जब पहेंचाना जाता है तो 100% match नहीं कर रहा होता यह similar होता है पर फिर भी यह match नहीं कर रहा तो यह problem होती है हान अब frustrated हो जाता है फिर से ्रिके में पोलीस officer होता है तो गाड़ी ये स्पीड ब्रेकर से वगरा चलाने लग जाता है सब फ्रस्टेशन वो पुलिस पर निकाल रहा होता है एक दो दिन और भी गुजर जाते है फिर से किर्णापर का कौद हान को आता है हान पुछता है तुम्हें तो तुम्हारे पैसे मिल चुके है अब मेरे बच्चे को जाने दो इन पर कहते है कि तुमने पुलिस को कॉंटेक किया था जैसा होना चाहिए था वैसा नहीं हुआ है अब वो उसके बच्चे को मार देगा इसके धमकियों दे रहा होता है हान कहते है ऐसा मत करो तो मैं जो भी चाहिए और भी तुम्हें पैसे में दे सकता हूँ यह इसे और भी हंडेड की डॉलर्स देने के लिए मान जाता है किन्ने पर कहते है किया मैं तुम्हें लास्ट चांस देने वाला हूँ हान अब पच्च्टावा करने लग जाता है जो पुलिस ऑफिसर उसके साथ होता है इसे हो बात कर रहा होता है यह कहता है कि मेरे पास गन विगरा नहीं थी पर फिर भी मैंने बहुत सारे लोग को मारा है यह जो काम करता है इसमें रूतलेस था मैं अपने आपको गौड समझता था मुझे लगता था कि जो सब मुझे चाहिए यह सब मुझे मिल सकता है मैं लोगों के साथ कुछ भी कर सकता हूँ अब देखो मेरा क्या हाल हो चुका है भगवान मुझे पनिश कर रहा है इसे उस कौपर भी दया आ रहे होती है यह कहता है कितने दिनों तक तुम घर नहीं गए हो यह पुलिस कहता है कि तुम्हारा गुसा भी सही ही था कभी-कभी हम अच्छे से काम नहीं करते किर्णा पर अब डारेक्ली कॉल नहीं करता वो जीसुन को लेटर लिखता है इस लेटर में लिखा होता है कि इस टाइम पर तुम एक जगा पर आ जाना, वो अब किसी पर भी टरस्ट नहीं कर सकता, उसने अगर इस बार सही से पैसे वगरे दे दी है, तो उसका बेटा उसे रात तक मिल जाएगा, अब जीसुन पुलिस को बहान बनाती है, कि वो जच जा उसे और एक नोट छोड़ी हुए होती है, कुछ लोग ये गार्बेज बैक लेकर जा रहे होते है, पर जीसुन इन्हें रोक लेती है, इस नोट में और एक पता उसे दे दिया जाता है, एक बड़े से बिल्डिंग के उपर उसे जाना है, एक कहा जाता है, ये भागते होती है, यहाँ पोश्टी है, पर लिफ्ट एंगेज होती है, ये स्टेज से जाती है, और उपर चर्ती चर्ती ठक जाती है, ये ड्रीम करती है कि उसका बेटा उसके पास है, अपने वेड़े को हग करती है, उसका बेटा उसे उपर जाने के लिए कह रहा होता है, अब वो पर इज भी चल रहे हुती है तो रोरो कर यह नीचे गिर जाती है यह आप unutकांश्यस ही है और इसका에 घर में इे सुलाया गया है इसे मिलने के लिए चरज के सब लोग 생"! या फादर भी आए हुएती हैं तो जीशुन पैसे निकाल दिया और फादर को दे दिया। , प्लीज मेरे बेटी के लिए कुछ करो, आप प्रेयर करो, कुछ भी करो, प्लीज मेरे बेटी को वापस ला दो, जब हान यह सब देखता है, तो सब पर चीट जाता है, इन सब को घर से बाहर निकाल देता है, हान को भी अपने बेटी की याद आती है, वो अपने बेटी को किस इस तरह से चिटाता था, उसके बेटा उसका मसाज करकर देता था, यह सब उसे याद आता है, यह बहुत ही sad मैसूस करता है, पूलेस ने और एक suspect वो पकड़ा हुआ होता है, इसका voice वेगरा सब कुछ मैच कर रहा होता है, पर यह 100% नहीं होता, इनका बहुत सारा शक इस पर ह होता है, तो हान अब इसके पास जाता है, इसके पहर पकड़ता है, और कहता है कि प्लीज मेरा सन मुझे वापस देतो, यह किड़गिरा ने लग जाता है, तब ही हान के घर पर call आता है, यह किड़नाबर का call होता है, यानि कि जिसे इन्होंने बकड़ा है, यह किड़नाबर प्रेश्ट हो जाता है अब हमें दीखता है कि 26 डेज्स गुजर चुके अभी इनका बेटा किड़ने भी है जब हान लच कर रहा होता है तो किड़ने पर उसे कॉल किर्णा पर अब उसकी बेटी की दूसरी आवाज उसे सुनाता है हान को अब हो पाता है हान को लग रहा था कि इसका बेटा मर चुका है पर इसका बेटा अभी भी जिन्दा है इसकी आवाज उसने सुनी है तो फिर से मोटिवेट हो जाता है किर्णा पर इसे एक जगा पर गुज़र जाते है और इसके बेटे की लाश इन्हें नदी में मिलती है इसके साथ एक टेप रेकॉर्डिंग भी होती है कि नैपर ने इसके बेटे के वोईस रेकॉर्ड कर लिया था और यही वो सुनाता रहता था जिस उन आप रो रोकर बुरा हाल कर देती है वो कुछ भी क रड़ देती है यह कहती है कि मुझे मेरा ही बेटा चाहिए मैं फिर से कोई भी बच्चा नहीं होने दे सकती है यह रो रोकर कहती है कि मेरा बेटा मुझे फिर से वापस ला दो कि नैपर ने इनके बेटे को जहा रखा था यह स्पॉर्ड होने मिल जाता है यहाँ पर हान ज मुझे उसके साथ और भी टाइम स्पेंड करना चाहिए था हान को अपने बेटी की बहुत याद आती है और यही रोने लग जाता है यह पुलिस कहता है कि हम 100 बसे उसे ढून लेंगे कभी भी बज़ कर जा नहीं सकता अब बहुत दिन हो चुके थे तो हान अपने जॉब पर जाता है आज उसे जो न्यूज देने होती है यह किर्णापर के बारे में होती है किर्णापर की वोईस सब लोगों को सुनाना चाता है अगर किसी ने वोईस पैचान ली तो किर्णापर पकड़ा जा सकता है ये निउस हान ही देने वाला होता है जब ये निउस दे रहा होता है तब इसे सब कुछ रिटेल में समझाना पड़ता है और ये रोने लग जाता है ये सबसे request करता है कि अगर आप इस आवाज को जानते हो तो please police से contact करो ये टिवी पर ही रोता है पर फिर भी निउस चैनल वाले ये camera इससे नहीं निकालते है हान के रोने से इनके शोको ही benefit होगा इसलिए camera इस पर ही रखते है ये ये movie खतम हो जाती है और हमें facts दिये जाते है ये जो kidnapper की voice थी ये 1991 में record की गई थी इसने बहुत सारे बच्चों के साथ ये ही किया था इसकी investigation चलती रही और 420 suspect को पुलिस ने investigate किया था 87 recordings analyze की गई थी कभी भी उन्हें किर्णापर नहीं मिला ये movie 2007 की थी तभी भी इन्हें किर्णापर नहीं मिला था और अभी भी किर्णापर पकड़ा नहीं गया है आज तके किर्णापर खुलाई गुम रहा है ये अभी भी ये सब कर रहा हो सकता है हम सब लोग अब सिर्फ प्रेही कर सकते हैं कि ये किर्णापर पकड़ा जाए यही हार्ट ब्रेकिंग वीडियो आज हम खतम करते